हेलो बच्चों, आप लोग कैसे हैं? आशा है कि आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और अपने बोर्ड परीक्षा की तैयारी ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में क्लास एट विषय अंग्रेजी के most important VVI objective question देखने वाले हैं, जो कि आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो सभी छात्र अंत तक बने रहें और इस वीडियो में बताए गए सभी क्वेश्चन व आंसर को अच्छे से आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिए और परीक्षा से पहले इसको अच्छे से रट लीजिएगा। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन भी आप लोगों को लगातार मिलती रहे। चलो दोस्तों, क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि read the passage and choose the correct option. यानी दोस्तों इस ये पैसेज को पढ़ना है और इस पैसेज को अच्छे से पढ़कर जो है इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन दिए गए हैं उसके आंसर को बताने हैं। ऑप्शन जो दिए गए हैं उसमें आपको ढूंढना है, ठीक है। तो चलिए मैं इसका पैसेज को पढ़ के आपको बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पे पैसेज में दिया गया है, the moment Keshav has reach the cornice, the birds flew away. Keshav saw some twigs stacked on the uh, cornice and three eggs lying on them. There was no nest like the ones ha- he had seen on trees. Shyama asked, can you see any chicks भैया? तो यानी दोस्तों यहाँ पे जो है ना केशव जो है अपने छज्जे को जो है छज्जे को छू लेता है और छज्जे पर देखता है कि वहाँ पे जो है दो तीन अंडे हैं, जिसमें कि यहाँ पे दिया गया है कि वो जो है बिना घोंसला का है। तो वो चाहता है कि वहाँ पे जो है घोंसला बना, बना दिया जाए। और जो श्यामा उसकी बहन है वो कहती है भैया क्या मैं इसे एक बार देख सकता हूँ? यहाँ पे ये ये गद्यांश में दिया गया है, ठीक है। और यह जो गद्यांश है ना आपकी किताब से भी लिया गया है, ठीक है। चलिए इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन दिए गए हैं उसको मैं आपको बताते जाऊंगा। इसको कॉपी में नोट कर लीजिए, एग्जाम से पहले इसको अच्छे से रट लीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि what did Keshav seen in the nest, यानी कहता है घोंसले में उन्होंने क्या देखा था, उन्होंने क्या देखा था, तीन अंडा देखा था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा थ्री एक्स, ठीक है। अगला क्वेश्चन दूसरा नंबर है कि what happened when Keshav hand reach the cornice, यानी कहता है जब वह छज्जे को छूता है या छज्जे तक पहुंचता है तो उन्होंने क्या देखा है, तो उन्होंने क्या देखता है कि the bird flew away, यानी कहता है वहां से जो है एक जो है चिड़िया उड़ी है, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर जो है सी इसका सही आंसर होगा, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन तीसरा नंबर दिया गया है कि how was the nest different from the ones on tree, यानी कहता है यहाँ पे देखिए छज्जा पर और ट्री पर जो है किस प्रकार से जो है घोंसले का अंतर होता है। तो दोस्तों आपका जो है इसका आंसर क्या आ जाएगा, one some twigs were starch, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो है डी जो है इसका सही आंसर होगा। इसको अच्छे से आप लोग जो है रट लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, फिर पैसेज यहाँ पे दिया गया है जो कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा है read the passage and choose the correct option, यानी कि इस पैसेज को पढ़ना है और उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन दिए गए हैं उसका सही आंसर आपको बताने हैं, ठीक है। चलिए पैसेज पढ़ के मैं आपको बताऊंगा। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, a farmer looking from a source of water for his farm bought a wall from his neighbour. The neighbour was cunning and refuse to let the farmer take water from the wall. On asking why, He required या ही रिप्लाइड, ठीक है, he replied I sold the well to you not the water and walked away. आगे है द फार्मर वेंट टू बीरबल, यानी कि जो है बीरबल से जो है किसान जो है चाहता है कि having thus Birbal said since you have sold the well remove and remove the water from the well. The man apologised and left, ठीक है। तो वहाँ पे जो है ये बीरबल जो है बोलते हुए निकल जाता है, ठीक है। चलिए आगे इसके जो है आंसर को देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है चौथा नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि why did the neighbour refuse to give water to the farmer. कहता है यहाँ पे जो उसका जो पड़ोसी है वो पानी देने के लिए जो है फार्मर को क्यों नहीं तैयार होता है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, he had sold the water not the water, ठीक है। तो ऑप्शन जो है सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पांचवा नंबर दिया गया है the opposite of honest is, यानी कहता है होनेस्ट, होनेस्ट का मतलब क्या होता है, ईमानदार, ठीक है। तो ईमानदार का अपोजिट क्या हो जाएगा, डिसऑनेस्ट हो जाएगा, ठीक है, यानी कि बेईमान हो जाएगा। तो बेईमान का जो दूसरा क्या हो जाता है वो कुनिंग होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा, यानी कि होनेस्ट यानी ईमानदार का उल्टा शब्द यहाँ पे ढूंढना है। तो इसका आंसर क्या होगा, कुनिंग, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दिया गया है कि कंप्लीट द लीव एप्लीकेशन और टू द हेडमास्टर, यानी कहता है कि अपने प्रधानाध्यापक को जो है एक पत्र लिखना है जिसमें कि छुट्टी की मांग की की जानी चाहिए, और जो कि यहाँ पे लेटर दिया गया है इसको आप लोग अच्छे से कंप्लीट करना है, ठीक है। देखिए मैं आपको बताते जाऊंगा, इसको अच्छे से ध्यान देंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है टू, तो उसके बाद यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे टू द हेडमास्टर, ठीक है। क्या लिखेंगे, टू द हेड मास्टर, क्योंकि यहाँ पे क्या किसको पूछा गया था, हेडमास्टर को ही ना दिया गया है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, to the headmaster G M S Lodma, date पाँच आठ दो हज़ार उन्नीस ये दिया गया है, ठीक है। उसके बाद आगे देखें तो यहाँ पे लिखा है सब्जेक्ट लीव एप्लीकेशन, छुट्टी के संबंध में, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, रिक्वेस्टेड सर, क्या लिखेंगे, रिक्वेस्टेड, ठीक है, requested sir with due to respect I have to say that I have to go out of town to attend my uncle's marriage, यानी कहता है आपसे सविनय निवेदन है कि मैं यह कहना चाहता हूं कि मैं कुछ दिनों के लिए जो है बाहर जा रहा हूं, यानी कि जो है अपने शहर से बाहर जा रहा हूं, किसके लिए, यानी कि अटेंड माई अंकल मैरिज, यानी कहता है अपने मामा की शादी में जो है उपस्थित होने के लिए जा रहा हूं। उसके बाद यहाँ पे लिखा है सो, यानी इसलिए अतः आई रिक्वेस्ट यू, मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ to grant my five days leave from date to date and obliging, यानी कहता है कहता है कि यहाँ पे क्या कहता है, आपसे प्रार्थना है कि मुझे पाँच दिनों की छुट्टी दी जाए जो कि छः तारीख से लेकर दस तारीख की हो। उसके बाद आप सभी का धन्यवाद यहाँ पे दिया गया है बिलोंग्स, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पे उसके बाद यही दिया गया थैंक्स। तो उसके बाद यहाँ क्या लिखेंगे, आठवां नंबर में जो दिया गया है आठवां नंबर का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आप मुझे कॉमेंट करके बताएं क्योंकि आप सभी को पता है, मैंने आपको बताया था, ठीक है। आठवां नंबर का क्या हो जाएगा, योर, ठीक है, योर ऑबिडेंटली, ठीक है, ओ टी एल वाई, ठीक है, ऑबिडेंटली हो जाएगा। तो यहाँ पर योर ऑबिडेंटली, उसके बाद आपका विश्वासी सुनील कुमार, रोल नंबर पंद्रह, क्लास एट। देखिए इस तरह के दोस्तों आपका जो एप्लीकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। और दोस्तों इससे रिलेटेड कई सारे जो है एप्लीकेशन आपकी आपको याद कर लेनी है क्योंकि उनमें से आपका हंड्रेड परसेंट जो है दो एप्लीकेशन तो आपको देगा ही, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे दोस्तों छठा नंबर का और सातवां नंबर का, आठवां नंबर का मैंने तो ऑप्शन आंसर आपको बता दिया है। सातवां नंबर, छठा नंबर का द ऑडिटर वाला दिया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, टू द हेडमास्टर होगा। सातवां नंबर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा रिक्वेस्टेड हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। और आठवां का क्या हो जाएगा, योर ऑबिडेंटली, ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए उन नौ नंबर दिया गया है the sentence in simple tense, यानी कि सिंपल टेंस में जो है इसको कन्वर्ट करना है। तो अब यहाँ पे ये देखना है कि कौन सा ऐसा जो है सेंटेंस है, वाक्य है जो कि सिंपल टेंस में है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए ऑप्शन नंबर बी जो है ये सिंपल में है। The cat dark drink water, यानी कहता है कि आ, आ, बिल्ली जो है वो दूध पीती है, ठीक है। तो ऑप्शन जो है ए बी जो इसका सही आंसर होगा, द कैट ड्रैंक वाटर, ठीक है। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन दसवां नंबर दिया है कि choose the correct relative pronoun in the sentence, यानी कि इस सेंटेंस से रिलेटेड प्रोनाउन आपको बताने हैं। जैसे यहाँ पे दिया गया है Sahil and Jacob dash were best friend are meeting after ten year, यानी कहता है साहिल और जैकब जो है बेस्ट फ्रेंड है, ठीक है, बेस्ट फ्रेंड था जो कि बहुत यानी कि लगभग दस साल के बाद वो जो है मिल रहा है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे प्रोनाउन रिलेटिव प्रोनाउन के बारे में यहाँ पे पूछा गया था। अब यहाँ पे देखना है कि इस चारों ऑप्शन में से प्रोनाउन कौन है। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि इसका क्या हो जाएगा, प्रोनाउन ये हो जाएगा, हु जो है ये प्रोनाउन है, ठीक है, ये हु जो है प्रोनाउन है, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर दिया है the past perfect continuous tense is, यानी कहता है कि इसके पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को आपको यहाँ पे बनाना है। तो देखिए यहाँ पे दिया गया I dash playing time since two thousand ten. तो यहाँ पे दोस्तों ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को कहा गया है। तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हम क्या बनाएंगे, तो हैड बीन का प्रयोग ना करेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आई हैड बीन का प्रयोग करेंगे। तो आई हैड बीन किसमें है, तो ऑप्शन नंबर डी में है, ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दिया गया है choose the correct modal verb, modal verb को यहाँ पे फिल करना है। तो यहाँ पे देखिए dash you like to practicipate, uh, participate in drawing competition. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, होल्ड हो जाएगा, ठीक, वुल्ड, वुल्ड यू लाइक, तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा, ठीक है। याद रखें और कॉपी में इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा, मैं बार बार कहता हूँ आप कॉपी में नोट कर लीजिए और आप हमसे वादा कीजिए, नीचे कमेंट करके बताएँ कि हम अच्छे से तैयारी कर रहे हैं और आप लोग भी तैयारी करते रहिएगा, ठीक है, ये हमसे वादा कीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन दिया गया है, the indirect speech of she said I go to school daily, यानी कहता है इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है, कहता वह कहती है, वह कहती है मैं रोज स्कूल जाती हूँ। यहाँ पे जो है I go to school daily यहाँ पे दिया गया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी सैड that, क्योंकि दोस्तों यह जो इन्वर्टेड कोमा है ना, इन्वर्टेड कोमा के बदले हम दैट का प्रयोग करते हैं, तो क्या हो जाएगा, सी सैड that लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए आई जो है ये फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन किसके साथ, अ, होता है, फर्स्ट पर्सन जो होता है सब्जेक्ट के अनुसार, तो सब्जेक्ट क्या है, सी है, तो यहाँ पे हो जाएगा सी, ठीक है। तो सी वेंट, यहाँ पे गो का दूसरा रूप हो जाएगा she went to go school daily, तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पे देख लें, ठीक है, इसको आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। आप अगर ऑफलाइन क्लास किए होंगे तो आपको मैंने पहले ही बताया हुआ है, इनडायरेक्ट स्पीच, वर्ब, वॉइस, सारा चीज़ मैंने आपको जो है सारा चीज़ ए टू जेड ग्रामर का मैंने आप लोगों को पहले से ही बता दिया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, चौदह नंबर दिया गया है कि where did the poet see the daffodils, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर बच्चों आप मुझे कमेंट करके बताएं, क्योंकि ये बहुत पहले भी मैंने आपको बताया हुआ है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बिसाइड the lake, ठीक है, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है why did Kelly hate going to school, तो इसका आंसर जाएगा option number D, he had no friends, यानी कहता उसके पास कोई दोस्त नहीं था, इसलिए दोस्तों वह जो है, अ, कैली जो है वो स्कूल जाने से मना करती है, वो नफरत करती है, ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला, अ, प्रश्न सोलह नंबर है कि what is the leading cause of death in, uh, section, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा, ठीक है, ये हो जाएगा एवलेंस एंड, अ, इन्वायरमेंटल फैक्टर्स, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सत्रह नंबर दिया गया है कि what did the, uh, emperor do with the inventor of the flying machine, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एक्सक्लूड हिम, ठीक है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है, इसको अच्छे से याद कर लें। अगला क्वेश्चन अठारह नंबर दिया है कि what had closed the drawing drain of Sneha's school, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, polythenes bag and, styrofoam cup debris, ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन उन्नीस नंबर दिया गया है with whom did Malala share her Nobel prize, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा कैलाश ठीक है, कैलाश सत्यार्थी, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि who was the owner of the Shri Krishna Esting house, यानी कि श्री कृष्णा एस्टिंग हाउस का जो है ऑनर कौन है, मालिक कौन है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जग्गू, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों मैं आप लोगों से एक वादा करूंगा कि आप लोगों को जो है अगर आप अच्छे से जो है बोर्ड की परीक्षा की जो है तैयारी करते हैं तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूं कि आप जो है नाइन्टी प्रतिशत प्लस जो है अंक आप लोग जो है बोर्ड एग्जाम में ज्ञान करेंगे, लाएंगे। बशर्ते आपको मेहनत करनी होगी। मैं जितना वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूँ सभी को आप लोग अच्छे से पढ़ना है, सभी को अच्छे से आप लोगों को देख लेना है, कॉपी में नोट कर लेना और एग्जाम से पहले अच्छे से आपको तैयारी कर लेनी है ताकि आपके अंदर कॉन्फिडेंस पूरी तरह से भरा रहे और एग्जाम में आप एक भी क्वेश्चन ना छोड़ें, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, I hope कि इस वीडियो में बताए गए सभी क्वेश्चन को आप अपने कॉपी में नोट करेंगे और अच्छे से आप लोग तैयारी जरूर कीजिएगा। चलो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।